स्वै जीवनी, नंगी तोप, लेखक बलवंत गारगी, पाग पजवा मेरे इर्द गिर्द जिंदगी दे रिष्टे पुठे दे सोडे सन जवान मुंडे कुडियां दी ताजगी ते परोण वाडियां बासी गला मैंनो कुडियां दे होस्टला थे ओना दियां उस्ताधनियां दी गुजी सेक्सी जिंदगी दा भी पता सी मैं ऐहो जहे उस्ताधनियां वारे जानदा सा जो अलड़ कुडियां नो ममता दे पर दे हेट अम्रित पन वासना लई वर्त दियां सान कुडियां इस रिष्टे दी असलियत तों पूरी तरह जानू नहीं सन्हों दिया उस्तानी मादे रूप वेच कुडी दी रख्या कर दी उसनों पुछकार दी दुलार दी ते हॉली ओली एह दुलार गरम चुमन आते आंत वेचे हम बिस्तरी वेचे बदल जान्दा एह रिष्टा एक परकार सुचा सी खूब सूर्थ बगैर किसे खत्रे दे उस्तानी जिन्दगी उस्तानी जिन्नी करड़े सो बादी हुंदी उतना ही उस विच मम्ता आकर्शन वर दे रे जागदा कुडियां एको क्यूबिकल विचे रेंदियां ते पकियां से हिलियां दे नाते सारे कम संजे कर दियां ओह एक दूजी साड़ी जां बुलाउज पा लेंदियां इकठियां ही रुटी खांदियां एकठियां पाट दियां ते फिर कई वारी रात नो बिस्तरे विच एक दूजी ना जफी पाके सौँ जान दियां नीन विच ओओ एक दूजी नो चुम दियां पकियां सहिलियां एह अदर्श वादी रिष्टा होली होली पिगल के काम सता रिष्टा बंड जान दा एह जिंसी सहिलियां बंड जान दियां वेग नाल परियां हमेशा नाल रहन वालियां साथना कुरियां दे मापे उ은न अनौ सकीयां przyjna माग समाई दे शुटियां वेच ओओ कुज देना लई जुदा होन लगेवी कुडियां एक दूजी दी जुदाई ना से सगधियां एक दूजी ली तरटपदियां रोंदियां दे इश्किया चिठियां लिख दियां ओह कड़ियां गिंड़ियां की कदों दुबारा मिलन आते एक दूजी दे जिसम दा निग महसूस करन समाज एना रिष्टियां नू मसूम समझ के परवान कर लेंदा सी वेग नल मच्चे कुडियां दे इह रिष्टे लोकानू परवान सन मैं फ्रांस दे परसेद नाटकर या येने दा नाटक नौकराणियां स्टेज करन ले कुडियां चुड़ रहा सा इस ड्रामे वेचे सिर्फ तेन पातर सन दो नौकराणियां दे ओहना दी मैडम एह दो में नौकराणियां पैना हन अथे अपनी अमीर मालकं दे किचन वेच ते वेचे काम करदीयां थे एक निक्की जई ही कोठड़ी वेच सौंदीयां हन जिदो मालकं नहीं उधीता एह एक खेर खेर दियाई हन जिस विच एक पैन मालकन बन जादी है अते दूजी उस दी नौकराणी मालकन उसनों बड़ी मेहम बेरैमी नाल हुकम देंदी है कि दूजी उस दी परना करदी है जदो एक दी बारी मुकदी हाता है दूजी पैन मालकन बन जादी है ते पहली पैन नौकराणी एक पैंट दूजी उते जिनसी जुलम करन दी भी पागण है उसनों जहर वाली चाप पिला के खुशी-खुशी मरदें तक दी है इस विच जुर्म दी शेहिंशाहित अते अजमत दा जिकर है क्योंकि अंत विच एक पैंट दूजी न तसीह दे दे के मार सुट दी है मैं कुडियानु जिनों इस नाटक दा विशा सुनाया था इस विच दो पैंट दे जिनसी संबंद अते उलार संबूग बारे दस्या था कुडियां डार गिया कोई इस तरह दा रोल करन लई त्यार ना होई इस पिछों मैं फिर अपनी कास्ट देई तलाश विच होस्टला विच गया थे तिन कुडियानु इस समहान नाटक दा विच पाट करन लई परे रिया मैं उनानु नाटक दा विच ना समझाया सिधी रियसल शुरू कर देती कुडिया एक दूजे नु जफी पॉंट तो सांगदिया साना मैं होनानु आख्या की हो अपने आपने आपनु सकीया पैना समझना जा दो सहिलिया जो बड़िया नेक अते सुचिया हानो के होस्टल क्यो बीकल विचरें दिया नग्रा गांसे हनो कियों कि वह पक्याय से हैलिया जफी पॉंट यह लाड़िया ये इस तरह कर दिया इस तरह उना दे अबोल ही दो उलार समोग विच डुबियां नों कराणिया दा पाठ बहुत शिदत अदे खूबसुरती नाड़ कीता मैं गुरू नानक देव श्तापदी दे समागम वास्ते गगन में थालू लिखिया तो महीने तो इस दी रहसल का रहा सा नाटक न इस विच विद्यार थी याने हूम हमा के हिसा पाया सी नाटक ने शाम दे साड़े शे वज़े शुरू होना सी मैं इस विच पागलान वाले मुंडी कुडियां नों टे गोर थेटर पुजनली आख्या सी तांकि ओह अपने पुशाका ते मेकाप शांती नल करके परदा पहला ही तियार हो जाना मंच दे शिंगार कमरें वेचे सब एक्टर थे एक्टर सां मश्रूब साना मैं ओना दे काम काई निगरानी करदा हर चीज नों चेक का रहा सी मेरे देनों यक दम तक का लगा जदो मैं देख्या की माला जगी जो हिरुएंदा पाट का रही सी गाइ मिसेज राम ने मैं तो पहली कतार वेचे बठन लई दो पास मंगे साना मैं एह पास नहीं सिकार सकेया क्योंकि यूनिवर्सिटी दा अपना ही इंदिजम सी इस नाटक दे परजर्शन वास्ते यूनिवर्सिटी दे अफसराने सीटा नों अपने ही टांगनल बंडे होया सी पहली कतार वेच चीफ मिनिस्टर होर वजीर, दूजी कतार वेच हाई कोट दे जाज, टीजी दे चौती की चार वेच यूनिवरसिटी दे डीन ते सिंडीकेट दे मेंबर आद ते पझवी कतार वेच प्रिनसीपल मिसेज राम नो कुड़ियां दे गौर्मिट का रही दी प्रिंसिपल होंट देना थे दो पास पे जेगा ऐसा न पर मिसेज राम ने खवापे जैसी की जे उसमों बजीरा थे जजजा देना पहली कितार दे विचे दो सीटा ना देतीया गया था ओह नाटक देखन नहीं आवेगी मैं समझा की ओह मखौल का रही सी मिसेज कुशलिया राम चंडीगर दी कल्चरल सुबेदारनी सी ओह चंडीगर ने कलात्मिक सबामाते कमेटियां उते शायोई सी थेटर थे आठ बारे बड़ी आकरनाल फत्वे देन दी अवाज पतली थे कुकी जमें उस दे गले विचे देसी के ओधी मालची दी लोड़ होए उस विच इतना लाड़ परिया दबका थे जलाल सी की वड़े तो बड़ा खबी खाम भी उस अगे नरम पह जान दा ओ सब तो सोहनी आते फैशनेबल कुडिया दी कस्टोडियन सी क्योंकि सारे पंजाब दीया आला कुडिया उदे काले विच पड़ दीया सन एह कुडिया उस दी जायदात सन ओ उह उहना नूँ उससे तरह साम साम राख दी सी जी में काले दीया फाइला नू जदो मैं माला जगी नू ना देखिया था मेरा सिर को मन लगा थे तरेलिया उन लगिया नाटक शुरू होटतों मसा अदा कंटा सी मैं बाहर दोड़िया कार विच बैठा था सिद्धा माला दे होस्टल नू ते तेज गया वारडन ने मैंनो दस्या की माला नू प्रिंसीप दी बेंती कबूल करके बदोर चीफ गेस्ट उना दे काले दी दा नाटक देखनाया सा ते हून उस्ते सवाली बढ़या खड़ा सा या कदा मैं माला नो देख्या ओहो आकी दे ग्राउंड विच्चों दोड़ दी हो याई उस दे लम्मे वाल ओडर रहे संते उस दे हाथे वे वेची ही सी नाउकर ने दस्या कि उस दी मेम साब किसे चा पार्टी उते गई होई सी मैं परेशान खड़ा सोज रहा सांक कि माला दी था किस कुड़ी नो रख्या जाए था जहां केड़ा सीन कटिया जावे की मोटर कार दे आउन दी आवास सुनी मिसस राम उतरी ओ जल्द वेच सी ओ साड़ी बदल आई सी क्योंकि उसने दुजी पार्टी वेच जाना सी मैं उसनो आख्या कि उसने माला नो क्यों रोक दिता सी माला बगएर एह नाटक के में हो सकदा सी गुरू नानक दे महां उत्ते एह नाटक फेल हो जाएगा माला ना गई था मिसस राम तेजी ना बोली एह मेरी सिर दर्दी नहीं ओह इस नाटक वेच पार्ट करन हरगिज नहीं जाएगी एह मेरा हुकम है मेलू नहीं परवागी तो हड़ा नाटक फेल हुं धाय जा पास तानू उस उत्ते ख्याल नहीं आया सी जिदो मैं दो टिक्ट मंगे सन ते मैं नू पंजीमी क कतार दे दो पास पेही दिते एह मेरी बेज जिती है मैं ते मेरा पती हमेशा पहली कतार विच बैठ देया मिसर राम इस समय एक जाजे दरूप विच सी कि मैं उस दी कचैरी विच खड़ा मुल जम मैं उस दी मिन्नत कीती मौफी मंगी पर उस उत्ते कोई असर नौया आकर जदो मैं वाइदा कीता की पहली कतार विच उनना लई दो खास कुर्सियं लगवा देयांगा ताकिते जाके मजाज ठंडा होया मैं शेती बाहर निकलिया माला नौ अपनी कार विच बठा के सिदा थेयटर नौ जदो असी पहुंचे रानाटक दे शुरू होन विच पांज ने में वार गाला कड़ियां पर क्रिशन वार वार मुस्करांदा रहा युनान दे महाजोदे हेक्टर नौ परे दर बार विच एक हर कारे ने बेज़ती कीता काला कड़िया थे उस दे मू उते चंड मारी एह इसलई सी की हेक्टर अपनी बेज़ती तो पढ़ा के जांगद का एलान कर दे वे पर हेक्टर शांत रहा थे उसने कोई बेज़ती महसूस ना की थी मिसिज राम कोशिच करन उते वी मेरी बेज़ती नहीं सी कर सकी अगला पाग नमब शे चंडी गड़ विच एक फैशन प्रेड दी पार्टी बंबई तो आई टेगोर थेटर विच उहना दे शो हुए इस दी डिरेक्टर ने राजी नो किसे पार्टी विच देख लिया थे उसनो फैशन प्रेड विच शामल हो ली परे रहा राजी उसनो चंगी माडल लगी राजी ने एक तनखा दे ते होर्स उलता बारे पुच्छा थे बंबई जान दे बारे सोचन लगी फैशन दी डिरेक्टर ने राजी नो तिनम ही ने ट्रेनिंग देंदा दावा किता ते आख्या की ओह बंबई पहुँच के फिल्म विचे काम करना असान होएगा मैं राजी नो इस फैशन डिरेक्टर बारे दस्या की एह एक सेठ दी दाश्ता सी एह बिल्कुल मुम्किन है कि राज स्टूडिय फिल्म दी था सेठ दे बैडरूम पिचे पहुँच जावे एह गल सुनके राजी डर गई थे उसने फैसन प्रेड़ दा ख्याल चाट देता फिर वी ओह फिल्मा वेचे जान ली बहुत भेबल सी उसनो कई डिरेक्टरा नो उसने कई डिरेक्टरा नो चिठिया लिखिया उना दे खुशगवार ते निग्गे रसमी खात आये जिनना नो राजी ने साम साम के रखिया उसनो जिकीन सी की जे ओह बंबई पहुंच जावे ता फिल्मा वेचे दाखल होना कोई मुश्कल काम नहीं सी राजी दी यादाश्त बहुत तेज सी ते उसनो तकरीबन फिल्मा दे सारे गाने याद सन कई फिल्मा दे ओ सीन ते डालेग भूबभू दोहरा सख़़ई सी मिलन दे सीन, गल्त फेमे दे सीन, कुरबानी दे सीन, विचोडे दे सीन, दर्द दे संताव दे सीन फिल्म फिर स्टार एंड स्टाईल ते सकरीन बकाइदा लें दी ये थे प्राइवेट जिंद्गियां ओना दे इश्क ओना दे कला आते शूटिंग दे खबना चाह नाल पड़ दी सी ओवड़े शीशे के खड़ी होके अपना चेरा देख दी थे अपने आपनों कई एक्टरस तों सोनी महसूस कर दी फर्क एहो से कि उसनों चांस नहीं सी मिलिया जे ऐसां नो ठाण दी सी त उसनों साल टो फिल्मा देख देख दे उसनों एक्टरस नाज दिल खिची मिया अधमा आते रशीलेट टांक गिरन कार लाए साना रजिंदर हfahrजिंग नमी फिल्म लेकिसे नमी ही घ्रवेंदी तलाच मेसी सुने आहे चंडीगर दे कुड़ीयां सौनी आहाना ते फिलमा दे आशक की मैं कुसे कुड़ी दा ना दा सकदा हाँ उसने खास ताउरते मिस किरन ठाकूर दा ना लिया सी क्योंकि उसने किरन बारे सुन्टर क्या सी की उस दे स्लिट से देखे साना किरन ने युजीन और नील दे ड्राम में डिजायर अंडर दी ऐलमज विच एबी लारोल कीता सी मैं बेदी नो किरन दा अड्रेस पर ही देता उस पिशों बेदी चंडीगर खास तोरते किरन नो देखन आया थे उसने आपनी फिलम एक चादर मेली सी विचे रानों दे पार्ट लिए चोन लिया राजी नो इस गल्दा पता लगा था auf गुस्से हुई पला मैं उस दा ना क्यों नहीं सी दिता बेदी नो मैं उस दे बार क्यों नहीं सी जोर न लाकिया मैं उसनों समझाया कि बेदी ने सिर्फ किरन बारे ही पुछिया सी राजी दिया अक्षा पचे नीला शोला पढ़किया ओह बोली तेनों ख्याल ही कितों आया एक से होर कुडी दा तू किरन दी शिफारश ही क्यों की ती कि मेरी गल्द सही नहीं सी कर सकदा मैं आख्या तेनों समझना चाहिदा है कि मैं ओह टोक के बोली तू एह साब्द करना चौदा है कि मैं फिल्मा दे काबिल नहीं पर मैं तेनों पोशे दिया कि जे ओह पूतनी फिल्मा दे काबिल है ता मैं क्यों नहीं तू जानना चोना इस दीवज़ा, मैं दास्दी है, एह एक शाजिश है, तू चोना है कि हमेशा मैं तेरी महतारा ज्रुमा, हमेशा पिकारन बणके तेरे दारते खड़ी रहा, इन्ना गल्ला नाल ही मेरा विश्वाष उडग गया है, मैंनू हर वार एहो लग गया कि मैं एक् सालियां बेचा ते सारे हिंदोस्तान विचे तेरा ना हो जाए इस गाल्दे सुपने देखना कुई पाप नहीं मैंनू बहुत लोका ने एहो आख्या है कि मैं फिल मिच क्यों नहीं जान दी हर कोई तेनू ही आखेगा मर्दान आधत है तीवी नू खोश करन ली एहो जहीं फ पुलाइट करन गे वो पड़के बोली तू ही ता मैंनू एक्सू पुलाइट ही कर रहा है कि पता कौन किसनो एक्सू पुलाइट कर रहा है तू कर रही हैं मैंनू एक्सू पुलाइट पर मैं खुली फिजा विच जाना चौनी है मैं चीख चीख के अखना चौनी है आओ मै तू नहीं चौनदा एह गालोगे तू मैंनो एक वारी आर्ट ली जिन्दगी दे के होन इस दा गला कुट ना चौनदा है पर मैं तेनू दिखा दे मागे कि किसे दिन एक मैं वड़ी आक्टस बनागी फिल्म स्टार मैं उस दा हाथ फड़के मरोड़े त्याख्या तू दिखावेगी मैंनो बेशरम एहसान फरामोश मैंनो मिरन तो पहला तू की सी मैं तेनू हुनर बख्षया चेतन ता आपने आपने आपनो जानन दा शाओर मेरे बगएर तू कीएं महज एक कल्चिरल विद्वा ओ या कदम पिशे हटी दे शाटी पिटके बोली हाँ मैं विद्वा हाँ कल्चिरल विद्वा तू मर चुके है मेरे लई मैं उसनो जोर दा तक का दिता जा जिते मर जी जा जिसनार मर जी जा आयका मका मैं उसनो इतने जोर नल तक का दिता की ओ फर्ष उते डिग पई थे उस दे वार खोल गए ओ फर्ष उते पई होए हाफदी होई बोली जानवर वहशी दरिंदे तेनो हिमत के में पई में नो मारां दी मैं दो साल तेरे पिछे पिछे फर्ष फर्ष दी रही तेरे हुकमदी बनी तेरी गुराम ते तू मेंनो मेरी पार्टी होई जुती वांग सुटना चोना है मैं देखागी कि तू कि में कोई ड्रमा कर दाएं इस शेयर बिच मैं तेनो इस शेयर तो बाहर कड़ा के ही दमलमागी तू आदमी नहीं राक्षिस हैं मैं करानिय शत्ता तो चीख चीख के आखांगी है उगल मैं आखांगी की तेरा मेरा कोई रिष्टा नहीं मैं सारी दुनिया नो दस देवागी की तू मेंनो लुटिया है तो खा दिता है मैं सिद्धी तरे तेरे वाइस चांसलर कोल जा के दस देवागी एस भरे मैं गर जा त इस तरह उसनों वेख के मेरे काल जे विच मुकी वजी मेनू पश्टावाया काम दे दर्द विच मेरा वजूद पंगर गया एह मैं कीगी था मेनू की हो गया सी मैं चोक के उस दा हाथ फड़े तेया क्या मेरी प्यारी रोना मैं तेरे नाल है मैं अफसोस है मैं मुआफ कर की क करा जद तू मेरे ते शाक कर दी है तै मैंनों अगल अग जान दी है मेरे दे विश्वास कर मैं तेरे नाल ही नाटक लेख रहे हां हां तेरे नाल अप वेखु सारनों सांजे काम करनों आपा दों एकठे काम करांगे ओह हिचकियां लेंदी होई बोली मैं होर इंतियार नही कर सक दी, मैं बुड़ी हो जा मागी, इस तरह इंसे दयार कर दी, कर दी, मेरी उमर हों 29 साल दी है, मेरी आखां गिर्द स्याक के रे पैने शुरू गए हैं, मैं कदो करांगी तारोदा पाठ, कदो बनागी तेरे नाटग दी संती दे चंदी, मेरा सारा स्रीर जल रहा है, सारी सारी खवाब, सारी उमिदा, मैं आक्या, राजी, तुखूब सूरत हैं, तु कदो बुड़ी नहीं होएगी, जद दी कर तेरे एह आथँ, एह अक्का, एह जजबा, तु कदो बुड़ी नहीं होएगी, जब मैं बुड़ी हो गई ता तू मिनो फाड़े, शाड़े ता नह मैं प्यार कर Da रहेंगा मैं किसम खांदा हम मेरी प्यारी यह कसम के तु कदी नहीं बदले गा तbey हमेशां प्यार करदा रहेंगा हाँ हमेशा जए Ide प्यार करदा रहांगा उस दे हॐंजुँआ ने इस दा गुसा टो दितह ते उस ॥े शने चेह हन् sf 175 ऐपने वाल बटवे विचों कडई विचों कड़ी दे रखा उसने अपणे अपने हं气 अपने काले बटवे विचों कड़ी दे आखा मैं गीता हमेशा अपने बडवे कि तो हमेशा वास्ते नकारा हो जाएं हाँ हमेशा ले उसने गीता फिर बटुवे चे रखी ते आख्या हुण में लुजकीन आ गये आख की मैं तेरी बीवी या सदा ले हाँ सदा ले उसने अपने चोली दे बंदग खोल ले ते आख्या मेरे मुबूब मेरे सीने लग जा अपने आपनों मेरे अंदर समा दे मेरे अंदर जजब हो जा मेरे अंदर गुम हो जा मैं उसनिया पर मिया शातिया दा नेके महसूस की ता ते उसन दा गरम सा मेरे थेटर दे बारे दो नोजवान मुड़े अफवावा फेला रहे है सन की एप्थे कुडियां मुड़े रलके नाचे दे आश कर दे हन एहे खबर भी उन्ना ने फिलाई की मेरा चाल चलन ते मेरे विचार खुले डुले हन मेरे चाल चलन आते मेरे विचार खुले डुले हन मैं नोजवाना नो कृर्प्ट का रहा हां मेरी पुश परताल होनी चाही दी है ओ दिली तो खास तो ओरते इससे कामली नियत किते हो किते गैसन की परफैसर ते थेटर विचे काम करन वारे हैं दे चाल चलन बड़े रिपोर्ट करन मैंनो समय नहीं सी आ रही की की करा मैं किसे ने मैंनो दस्या की फोटोग्राफर अदर्श एना नोजवाना जज़ते दा वाइस प्रेजिडन सी मैं अदर्श नो मिलन गया ओ अपनी दुकान ते बैठा अपनी निक्की जही खिल्दरी दाड़ी नो पलोस रहा सी ते मेरे ख्याल किसे ख्याल वेचे डुबे आया सी मैंनो देखके ओह मुस्कुराया उसनी आखा वेचे एक चमक आगी ते उसने पुछिया क्यों ये कस्ट है ओह अक्सर इससे फिक्रे नाल मेरा स्वागत करदा थे फिर अपनी दाड़ी नो पलोस दा होया लागले कोफी ये उस तो ठंडी कोफी दा आडर देंदा पर अज मैंनो सच मुछ कस्ट सी ओह सारी गल सुनके मेरी सारी गल सुनके ओह साख्या एह बदमाशा दा तो लाए ठगा दा तो कबराना मैं इननो जानना है ये खुद नो हर सोनी कोडी मगर लाला लाणा देख दे फिर देने पर जे किसे आर्टिस्ट नार किसे कोडी नो देख लेन ता समाई सुदार दा नारा लाके उना दे मगर पैज़ा देने नरा पखांड फिर तू उना दा वाइस प्रेजिडंट क्यों है क्योंकि मैं उना दा वड़ा पखंडी हैं उना बोलिया जदो तूसी गुंडिया नो कोट नहीं साग देता उना दे नार राल जाओ उना तो वड़े गुंडे बाण जाओ फिर उना तो हड़ी इज़ित करन गे मैं हवादा रुख देख लिया ते इना वज़े शामल हो गया उना मैंनो वाइस प्रेजिडंट चुण लिया इसलिए नहीं कि मैं चंड़ा फोटोग्राफर है इसलिए कि मेरे निक्की काली दाड़ी है ते मैं उना नो दो सुर पे चंड़ा देता बस हर एक दा मोल है हर पदवी हर आदमी हर माल विका हुए अज कल नोजवान सबामा दे टोलिया दा जमाना है बस फैशन चाल पे आ है कि हर अमीर कराने दी कुड़ी ते मुंड़ा अपनी कार दे कुटे समेट देश सिवा विचे लगए होया है मैं उना विच्छोए कहां जे मैं उना दे नाल नाराल दा तेरा ख्याल है कि एहे मेरे स्टूडी वचे लगए हैं नंगी हैं तस्वीर नो बक्स देंदे उसने कंदवार इशारा किता एहे देखे इटली दी पुड़ी नंगे पाटते खुले वड़ा दे उस दा गिला पतला कमीज इस विच्छों दे शातियां चाह करें हैं उस दा जो बनते उस दे शलक दे आंगे मलमल दे कमीज विच्छों दे सरह हैं कल दो नौजवान लीटर आई ते खापाड़ के इस फोटो वाल तक करन लगए तेरा की ख्याल है कि ओ इस सेक्सी फोटो नो शाड़ दे जे मैं उनना दा गुरू ना हूंदा ते नौपता है नौजवान कुड़ियां मेरी यां गाह का न पश्मी नाच दियां शुकीन औरतां जो शराब चे सिग्ड़ पीन दिया हान कई बार मेरे स्टूडियो वेच आगे फोटो के चुँओ निया हान इह ना दे खावान दे पती मेनो एक मसूम पिंगला समय दे हान ते ओ समय दे हान की मैं पला ओना दा कीवगार सकदा हान मेरे नाल की डारे एना होतानू पर ओ बेवकूफ एह नहीं समय दे की सेक्स तो हाड़े स्रीरी वेच नहीं तो अड़े मान वेच उन्दा है इथे एहे आके उसने अपनी मोटी मदरी उंगल नाल अपने सिर नो होड़ी उलिट खो रहा इथे अधर शे मसा सवाकू चार फुटदा नौजवान सी पॉलियो नाल उसने लटा मारियां हो यह सन ते ओह विसाखियां होते तुर्दा सी निके गदगुदे हाथ अते सेर निका उधे चेरे होते सब तो ते आन्योग सन उधे चेरे होते सब तो ते आन्योग सन उसने अखां उसने पुटलियां टेड़े जाम ये तो चाग दिया सन एक अख फोक्स विच हों दीते दूजी तिर्शी इन अखां विच एक अजीब निरलेपता सी पर जदों ओगला कारदा ता एह तेज आक ख ते अर्थपूर्ण हो जान दियां इनना विचे परतिवा मगन लाग दीते सर्व गयां दियां जो ता जाग उठ दियां उस दे वड़े सेर विचे जिमे कई दमाग सन सोचां ते चेतन ता दे कई मुदू शते ओ एको समय पांच शे वख वख अन जुणियां समस्यमा बरे गल कर सकदा सी ओ दुकान उते दोस्ता नाल गल गाका नाल टैनी फून उते ते जी नाल एको सा विच कई तरण ये गला करदा हाँ साड़े कोल अलफा कलर फिल्टर है ते आटो इन लार्ज पौंग ना दो कोफी क्रीम ते शे चिकन सेंडविच गोली मार उसरा मेनू मेरी दुकान ते नावे हाँ एक सीड दिली दे हवाई जाए दी बुक कर देओ नहीं मेनू और तो दियां मम्मिया चंगियां लाग दी हानम वड़े ममें नहीं हाँ एक आटो इन लार्जर दे अठ एम एम दा कैमरा ओ मैनू अखर लगा मैं चंगे माल दा गाह कहां चंगा कैमरा चंगा स्टूडियो चंगे फिल्टर इस दा रिजल्ट भी चंगा होगेदा चंगे कैमरे नल आदमी चंगी फोटो बना सकता है खूब सुट स्वेर दा मैं बड़े खराब मूड विच हाँ जी करता है गाका दियाखा नोच लमा दिन रात लोका नल पोंकना पेंदा है कई महीनियतों किसे वदिया आदमी नल गल नहीं किती मैं अपने जिन्दगी बरबाद कर रहे हैं हाँ हाँ इस शेयर वेच पर की करा है इनसान की कर सकता है की गल है तेरे चेहरे ते परेश्यानी है चिंता ना कर एह नोजवाना तरुला कुछ नहीं कर सकता मैं देख लमागा एक गल दा सर अज रात दिन रखाएंगा मेरे नाल मैं कुछ गला करनी आए तेरे नाल हाँ जरूर किते ते यही माउंट वियू होटल ठीक रहेगा साड़े साथ वजे ठीक है साड़े साथ वजे पहुंच जामागा मैं आख यहाँ मैं एन वक्त उते माउंट वियू होटल पहुंच गया हो अद्धे कंटे पेच्छें विसाखियां दे सारे तुर्दा डाइनिंग रूम विचे दाखल वाया उस वेले दो बहरे ने दोड़के एक कुरसी मेरी मेरी तो किची दे अदर नाल बठाया अदर शे ने अपणिया विसाखियां कुरसी दे एक पासे टका देती है ते मैं विसकी रम मैं विसकी दे तरजी देती उसने दो पेगदा आडर देता मेज उते कूढ़ियां टेक के और दो हाथ ठोड़ी थले टका के मुस्कराया ओो बोलिया मैं देर ना राया हाँ इस गल्दी मुआखी दरसल जिदो मैं तुरन लगा था पंच जणिया ने मैंनो दावत दिती की मैं उनना दिना शरा पीवा मैं एक है के खेड़ा शुड़ाया की मैं ठक्या हो यहां आते कार जणा है मैं हर जणे खड़ी ना खाना खाना खान ते शराप इंदा काईल नहीं मैंनो बहुत थोड़े लोका दी सौबत चंगी लग दी है बहुते थोड़े लोका जिनना कोल आइडिया जाना अक्सर लोग फोके ते बेसर हुन दे हाना उनना ये गल्ला फोके यां कैमपस विच एहो जहे परफेसर हैं जिनना आते मैं थुकणा मी नहीं चूँदा उनना कुछ कोई विचार जा ख्याल जा नमा आइडिया नहीं जो एही विद्यार थी हैं उदे सकाना उनना इको गालों दी है हर में ने दी पहली तरीक नो तनका लेनी एह लोग बोगस हाना साड़ी सुसाइटी ही बोगस है आदमे हर वेले सदा चार दी हैं गल्ला कार दे हन अते चंगे सदा चार बारे पाशन दे हन पर जदो ओह किसे टीवी नो देख लेन ता उनना दी आखा पाड़ जानी हन एहे लोग मंदर ते गुर्दवारे आ कीरतन सुनन जान दे हन पर इनन दी आखा तीवी नो तूड़ दी हन किने सोने हन किने सोने पाटने किने सोने ममे एक कंजर किसे कोठे थे क्यों नहीं चले जान दे सब तीवी नो दे पुखे पर फिर मैं सोई दा हाँ इस विच हरज भी की है पला मेंनू दस्तो जे कोई तीवी मेरी मंजीत आ जावे ता कि मैं उसनो शट दे मागा जे साड़े सियासी लीडर किसे तीवी ना सोन जान ता इस से विच की हरज है जे कोई पॉलिटीशन किसे तीवी ना इश्क कर सकदा है ता मैं समय दा हाँ कि एह बहुत वड़ाट है में आखिया पर जे कोई पॉलिटीशन वजीर होवे ता जा किसे और वड़े ओदे उत्ते बक्षिशा करके अपनी पदवीदा फैड़ाट हाके तीवी ना उपर वहां के बिस्तरे विच लेजन दा है ता मैं समय दा कि एह बद्चलनी है पाप है जुर्म है ओह मुस्कुराया एह बिजनस है सौदा तेनू नहीं चाईदा कि इसनू पंडे एकलागदा ठेके दार ना बान इस समाज विच कोई अपना आर्ट वैच दै कोई टैलेंट कोई विचार कोई अपना जिसम सब इको गाले तीवीया नो हर जोग विच अपने जिसम दे जादू नाल मर्दा नू परमाया तीवीया ने हर जोग विच अपने जिसम दे जादू नाल मर्दा नू परमाया उना नो बरतेया ते फिर आख दिता कि ओह विचारें लुटीया गईया उना दी किसमत लुटी इसमत लुटी गई ते मर्द भी हरामी है ओह एह रोड़ा पूंदे ने कि तीवीया ने उना न विच नहीं साम मेरा जी करदा सी कि ओह गल्ला करी जावे मेरा मान बिलकुल खाली सी बस दी उस दिया गल्ला सुना लई जी करदा सी ओह मेज उते चुकिया थे अग्यों के बोलया बलवंत जी लोग तो हड़े बारे गल्ला कर देने इस कटिया शहर विच लोका नों जी ओ जिसनों जी चाहे प्यार करो जिसनों चाहे शट देओ मैं इह गल्ल सब्दे सामने केननों त्यार हां मैं तो हड़ी बहुत इजित करदा हां पर एक गल्ल केनी चूंदा है राजी बारे राजी दा ना सुनके मेरे कान खड़े हो गए ओ बोलया ओह तो हनों तबाह कर देवेगी जदो तुसी जिसे ऐसी तीमी दी महबत विच गिफतार हो जाओ जो तो हनों सादन बढ़ा गयत रकी दिया उपर लिया मंजलां उते पहुंचेना चूंदी है ओह तो हनों जूर तबाह कर देवेगी मैं मैं अख्या मैं नों पता है लो की आख दियान पर तेनों इस औरत बार कुछ भी पता नहीं मैं ऊसनों प्यार करदा हाँ ते इस तरनादा प्यार मैं किसी होरतीवी नहीं कीता जिदो मैं 23 साल दा साथ हैं मैं एक नौजवान एक्टरस नू प्यार करना लगा चार साल मैं एक महा पर बल प्यार देनशे विच रहा उसने मैं नू शाट के मेरे एक अमीर दोस्त नालविया कर लिया फिर कुछ साला पिशों उसनो भी मैं उसनो भी उसने तोखा जिता होन मैं पंजी साला पिशों राजी नू मिलया था मैं नू इस औरत विच ओही हुसीन दा रूप नजर आया जिसनो मैं हुन तक अडिकदा सा मेरे प्यार ते वेग दी सही मूरती पूरी तीवी मेरे दोस्त मैंनू किसे तरह जान सकदे हैं मेरे अंदर की माच रहा है इसनो कोई नहीं जान सकदा इस हुसीन नशे दा उना नू की पता है जिसम दे पूरे अनन दा दो जन्या दे पूरन मिलाव दा उबले जजबे ते इस डांग दा मैं उस नल पांच साल तो हां पूरी तरह हर चीज उस नल सांजी पांच साल देन ते रात उस नल मैं अकदा ह कि पांजे मेने भी काफी ने उस नाल पंजास साल मांग लग देने इतने परे परे मैं उसनु प्यार करदा है प्यार एक चमतकार है इस तोहोर उत्ते की होएगा कुछ भी नहीं इंसान फाइदे नहीं गन सकदा पला मैननु जिन्दगी दा की फाइदा की मन्तव है इस दा, की मन्जल है इस दी, सिर्फ मौत, पस इसे लए असी दिन रात जदो जद कर दे हां, लड़ दे हां, चगड़ दे हां, मियोतां बनो दे हां, पैसे जमा कर दे हां, ते जमीना खरी दे हां, ते महल उसार दे हां, बस आखर विच मर जाना, आखरी मन्जल है मौत मेरी यह गलना सुनके अदर्श कुछ देर चोप बैठा रहा यह फिर बोलिया बलवंत जी मैं तो हड़ा सिद्ग देख के हरान हा तो हड़े विच अपने आपनो तबात कर देन वाड़ी शक्ती है ते उस जैर नो चखन दी भी जो किसे दूसरी दुनिया दा है मैं तो आनो समय दा है एह आखिया दर्शन अखा बांद कर लिया ते अपना पोला गुदगुदा हाथ मेरे हाथोते राख देता तन बाद मिल दें अगरे पाग विच